ओम शांति। आज 23 March 2023, प्यारे बाप दादा के साकार मधुर महावाक्य। आज बाबा ने हर पल एक बाबा की मदद मिलती रहे उसकी विधि बताई कि तुम जिन्न के मुआफिक मुझ एक बाप को याद करो, खाते पीते चलते बुद्धि योग मेरे में लगाओ और सब तरफ से बुद्धि हटाई बाप और वर्षे को याद करना, यही तुम्हारी मदद है। बाबा कहे हिम्मत रखो तो बाबा हर पल तुम्हारा मददगार हैं। इसलिए कहा हिम्मत मर्दा मदद खुदा। बाबा कहते तुम्हारी सेवा है याद में रहना और दूसरों को भी एक बाप की याद दिलाना। कितना सस्ता सौदा है। तुम्हें 21 जन्मों के लिए हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस मिलती है। और बाबा ने बहुत ऊंची स्मृति दिलाई कि तुम शिव शक्ति ज्ञान गंगाए हो, वह पानी की गंगा तो जहाँ तहाँ जा नहीं सकती, तुम ज्ञान गंगाए तो जहाँ चाहो वहाँ जाकर ज्ञान दे सकती हो, वहाँ ही ज्ञान गंगा प्रकट हो जाती है। और साथ में कहा कि वास्तव में गौमुख तो तुम बच्चिया हो, तुम आत्मा गौ के मुख से यह ज्ञान गंगा निकल रही है, तुम ज्ञान सागर से निकली हुई सच्ची सच्ची गंगाएं हो। फिर कहा कि तुम बच्चों के दिल में दिन रात यह रहना चाहिए, चिंतन चलना चाहिए, अपने आप से बातें करनी है, बाबा से रूह रिहान करना है कि बाबा आप हमको विश्व का मालिक बनाते हो, बाबा आप जो हमें पढ़ाते हैं उससे हम स्वर्ग का मालिक बनते हैं, बाबा आप जैसा सुख दुनिया में कोई नहीं दे सकता। फिर कहा कि मनुष्य जीवन को अमूल्य जीवन कहा जाता है, क्योंकि मनुष्य ही देवी देवता बन सकता है श्रीमत पर। सुनते हैं बाबा के महावाक्य। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, यह वंडरफुल पाठशाला है जहां तुम्हें ज्ञान सागर पतित पावन बाप ज्ञान अमृत पिलाकर पावन बनाते हैं। ऐसी पाठशाला और कोई होती नहीं। आज मुरली से प्रश्न है, बाप की कौन सी एक राय स्वीकार करो तो बाप हर पल तुम्हारा मददगार है। बाप की कौन सी एक राय स्वीकार करो तो बाप हर पल तुम्हारा मददगार है। उत्तर में बाबा ने कहा, बाप राय देते हैं, बच्चे तुम जिन्न के मुआफिक मुझे याद करो, अर्थात खाते पीते चलते बुद्धि योग मेरे में लगाओ और सब तरफ से बुद्धि हटाते जाओ। तुम बाप और स्वर्ग को याद करने की सेवा करो, यही तुम्हारी मदद है। यह याद ही तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनाएंगी। यही सस्ता सौदा है। हिम्मत रखो तो बाबा हर पल तुम्हारा मददगार है। हिम्मत मर्दे मददे खुदा।
आज मुरली में गीत बजा, मुझको सहारा देने वाले बाबा तेरा शुक्रिया। सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, श्रीमत पर भारत को हीरे जैसा बनाने की रूहानी सेवा करनी है। गुप्त रीति से बाप को याद कर श्रेष्ठ बनना है। दूसरा, अपने आप से बातें करनी है, रूह रिहान करना है। बाबा आपने जो सुख दिया है वह कोई दे नहीं सकता। बाबा आपकी पढ़ाई से हम विश्व का मालिक बनते हैं। बाबा आप नई सृष्टि रचते हो, उसके हम हकदार हैं। आज बाबा ने वरदान दिया, भ्रकुटी की कुटिया में बैठ अंतर्मुखता का रस लेने वाले सच्चे तपस्वी मूरत भव। भ्रकुटी की कुटिया में बैठ अंतर्मुखता का रस लेने वाले सच्चे तपस्वी मूरत भव। स्पष्टीकरण है, बाबा कहे जो बच्चे अपने बोल पर कंट्रोल कर एनर्जी और समय जमा कर लेते हैं, उन्हें स्वतः अंतर्मुखता के रस का अनुभव होता है। अंतर्मुखता का रस और बोलचाल का रस, इसमें दिन रात का अंतर है। अंतर्मुखता सदा भ्रकुटी की कुटिया में तपस्वी मूरत का अनुभव करता है। वो व्यर्थ संकल्पों से मन का मौन और व्यर्थ बोल से मुख का मौन रखता है। इसलिए अंतर्मुखता के रस की अलौकिक अनुभूति होती है। आज का स्लोगन है, राजयुक्त बन हर परिस्थिति में राजी रहने वाले ही ज्ञानी तो आत्मा है। राजयुक्त बन हर परिस्थिति में राजी रहने वाले ही ज्ञानी तो आत्मा है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे स्वदर्शन चक्रधारी बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।